की रेड़ी कि चलिए सीधे एकदम सीधे बैठो सीधे एकदम ओके सिट स्ट्रेट बुक्स बंद कर दो बुक्स नहीं हमें चाहिए फ्लोज यर बुक्स अराम से अराम से सीधे ओकर एकदम बिल्कुल और हमने कौन सा ब्रेन का कौन सा सेंटर एक्टिवेट करना है क्या नाम है ब्रेन के सेंटर का इसको जब भी हमने पढ़ने बैठना है हमने short term memory को long term memory में convert करना है हमें बहुत time तक याद रहे तो हमने कौन सा हमारा ब्रेन का सेंटर है हिपो केंपस है जिसको हमने एक्टिवेट करना है हमने अपनी तरफ से स्ट्रेट करनी है और अगर हम यह स्ट्रेट रखेंगे तो हिपो केंपस हमारा एक्टिवेट रहेगा इस टोके ठीक है तो टीचर प्लीज सी कि यह बच्चे जो है यह हमारे जितने भी जो है एक्टिवेट रहें और यह काम करें इस टोके ठीक है बच्चों तो अब जो है आज जो है आज हम आपका फिजिक्स दो यू नो वट इस फिजिक्स इस फिजिक्स यह कौन-कौन से टॉपिक्स आजाते है फिजिक्स में लाइच आजाती है और फीट आजाएगी हीट के मिस्ट्री में भी आजाती है sound आ जाएगी, force and pressure, motion, यह सब किस में आ जाते है, physics में आ जाते है, these are physical sciences, okay, तो as per your suggestion, as per the teacher's suggestion, we will start with light today, ठीक है, but हमारी teacher अलग होंगी, I am a teacher of biology, no, she will come, she is Pooja ma'am, so she will teach you physics, right, और सबने, जो कुछ नहीं समझ में आया, इस बार हमने काम पिछले test जैसा नहीं करना है, ठीक है, इसके बाद जो test होगा, हमने बहुत अच्छी तरह से करना है, who wants to get, you know, 100% marks, raise your hands, हाँ, everybody, तो उसके लिए काम करेंगे हम, हिपो केमपस एक्टिवेट करेंगे, ये, चलिए, अब मैम आती है, Pooja ma'am, और बिलकुल ध्यान से, अराम से, without any noise, बिलकुल कंसेंट्रेशन से सुनने, देखना, उसके बाद आपको सब याद आएगा, चीट है जीट है, चलिए, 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 लाद ज़ा विटे हूँ, अच्छा आप कर लोगे, चिके, आप में जब अचा बेजा, अच्छा टाइए, चीट है, आफ दुआरे जा था कर देखना तर रिखना, जा। okay very good very good everyone is present six students are absent in which section oh my god and class 8a 11 students are absent oh my god you are the lucky one you are going to get something new today you are very lucky children okay okay so we are going to start with the chapter light okay so light you have covered in school chapter yes okay okay it is a very good thing today we have to learn the light chapter it will not be complete whatever we will do we will understand very well we have to learn what is this chapter okay let me tell you if someone has doubt any doubt any doubt if someone has doubt so you can ask that time you can ask that time do not make doubt do not make doubt do not make doubt do not make doubt this class is for you everyone okay okay right okay no doubt कैसी पर मुलिए किया इस चैप्टर से हमने क्या चीजे लं करणी हैं टी कि सबसे पहले आपकोडे़ाइए लाइट क्या होता है यह सब में पढ़ रख है कि लाइट कि इसए फॉर्म उफ और इनर्जी है हुट है ज़िए लाइट इस फॉर्म उफ अफ एनर्जी इवन जो हम sound सुनते हैं आप मेरी आवाज सुन रहे हूँ मैं आपकी आवाज सुन रहे हूँ वो भी एक form of energy है ठीक है जब particles के अंदर energy होगी अब यह particles कहां से आ गए light can't the particles होते है दिखते तो है ने नहीं दिखते न बट बेटा कोई भी चीज दूर से आपके पास अगर पहुँच रही है it means वो particles की help से पहुँच रही है ठीक है बच्चे जैसे sound sound पहुँचती है ना आप आपस में बात करते हो एक की sound दूसरे तक पहुँचती है पहुँच रही है वो किस कारण से पहुच पा रही है due to the presence of particles ठीक है बच्चे तो light भी travel करके आप तक पहुच रही है with the help of particles राइट पीटा तो जब particles है तो वहाँ पर जब तक energy नहीं होगी ना तब तक आपको light दिखाई नहीं देगी sound सुनेगी नहीं यह चीज है particles के अंदर energy होती है आपने इस class में first chapter किया होगा ना matter in our surrounding जिसमें आप पढ़ते हो solid, liquid gas, solid में भी particles होते हैं, liquid में भी particles होते हैं, पढ़ है सबने? यह प्याँ है हमारी air में भी बहुत सारे particles है is that clear? light क्या है? is a form of energy, दूसरा हमने क्या देखने, role of light in survival कि light का role क्या है? light का हम देखते किसे, क्या देखने के लिए यूज होती है light? चीजे देखने के लिए यूज होती है सिर्फ light आप बता सकते हो किस-किस लिए यूज होती है light कहां-कहां यूज है light का yes, it's B first student जिसने रेज किया था है Hanji Bita and with the help of the sunlight is a form of light we can produce electricity okay ठीक है और और कोई यूज होती है? anybody from the class 8 A yes Harman Singh कौने class name? Harman Singh Hanji Bita बताओ जरा Harman Singh class 8 A student है Harman Singh Hanji Bita बताईए जरा light के क्या-क्या uses हो सकते हैं चलो आप खाना खाते हो आप सब खाना खाते हो obviously खाते हैं मैं भी खाती हूँ आप भी सब खाते हो तो वो खाना बनाता कौन है? ultimately वो खाना बन कहां से रहा है? बताओ कहां से बन रहा है? कौन दे रहा हमें खाना? आपने वीट खाया? आपने राइस थाये? कहां से आया वो खाना? from the? plants very good अब प्लांट अपना फूड कैसे बनाते हैं? by the process of photosynthesis अब photosynthesis process में मुझे ये बताओ क्या light यूज होती है? अगर light नहीं होगी तो क्या photosynthesis हो पाएगी? नहीं हो पाएगी तो light का देखो कितना बड़ा रोल है हमारे food के लिए indirect use हो गया न? जो हम खाना खा रहे हैं वो भी किस कारण से बन रहा है? due to the presence of light यहाँ पर कौन सी light है? sunlight ठीक है बच्चा? light यहाँ पर एक common term है हम चाहे वो tube light हो, bulb light हो, candle की light हो, sunlight हो light कोई भी हो सकती है ठीक है बच्चे? is that clear? हम देख सकती है देखती है हम अधेरे में आप देख सकते हो चीजे? अधेरे अंधेरे में बिल्कुल dark room कर दे वहाँ पर एक छोटा सा hole भी नहों जहां से light आ रहे हो, बिल्कुल dark room क्या आप शीजे देख पाओगे? अधेरे हाल में जाते हो है ना? वहाँ पर जैसे ही अगर lights already off हो चुकी हो, तो क्या आपको hall के अंधे की stairs दिखती है? या रांप दिखती है? बताइए? अगर कभी किसमें observe किया हो तो ये फिनामिना? अगर थोड़ा सा लेट हो जाओ और light off हो चुकी हो थेटर्स की, तो आपको अंदर सब कुछ से screen चलती दिखेगी? उसके इलावा आपे chairs, लोग बहुत कम दिखेंगे या दिखेंगी ही नहीं, कुछ time period के लिए, फिन दिखने लग जाएंगे ठीक है बचा, तो light की presence में ही हम चीजों को देख पाते हैं, इस बेट clear? क्या आप light की absence में, colors को easily identify कर सकते हो, कौन सा red color की चीज है, कौन सी black है, कौन सी yellow है, कौन सी maroon है, अगर हम तेरा कमरे में, नहीं देख पाओगे न, आप easily नहीं बता पाओगे कि ये black color है, आप ये नह बता पाओगे मेरून color है, ये blue color है, नहीं बता पाओगे? नहीं बता पाओगे? लाइट ने और किस चीज में help की बेटा? लाइट ने किस चीज में help की? हमें colors बताने के लिए, colors identification, किस कारण से हो रही है बेटा? किस कारण से possible है? due to the presence of light, ठीक है? हाँ जी, colors, देखो आपके surrounding कोई blue color है, कोई green है, कोई black है, कोई white है, कितने सारे colors है, वो different colors आप सिफ किस कारण से देख पा रहे हो, due to the presence of light. अभी at present अगर रूम की lights off कर दी जाए ना, और curtains भी off कर दिये जाएं, तो आप सिर देखना कितने colors identify कर पाते हो, आपके देखने है? चलो, फिर कर, मैं, प्लीज करेंगे अब lights off, अगर lights on है, तो ने तो एक बार curtains बन कर लो, गर dark हो जाए तो थोड़ा सा रूम, थोड़ा सा darkness हो जाए रूम के अंदर, एट भी, में तो अच्छा खासा darkness हो गया हैं, अब बताओ कितने colors identify कर पा रहे हो, फिर भी light आ रहे हैं, है बहुत जादा colors identify कर पा रहे हो, जितना पहले कर पा रहे है, क्या उतना कर पा रहे हो? नहीं कर पारे तो अब याद रखना है इस चीज़ को कि light की हैसे हम different different colors भी देख पाते हैं अब क्यों नहीं कर पारे इसका reason भी हम करेंगे और क्यों different different colors देख पाते हो इसका reason भी करेंगे ठीक है बच्छे चलिए पहले ये complete कर लेते हैं थर्ड है path of light, path of light क्या होते है बच्छा, light कैसे travel करती है ये आपने कौन सी class में पढ़ा था हूँ अभी 7th में भी तो पढ़कर आयो 7th में भी पढ़ा है आपने shadow वाला topic किया हा न light travels in a straight line में अभी आपको show भी करूँगी हम शेडों भी बना कर देखेंगे ठीक है बच्छे समझाया फिर हम properties of light discuss करेंगे जैसे की virtual and erect होती है light की properties जो भी होती है ठीक है बच्छे is it clear चलिए चलिए तो हम अच्छा आपको अब मुझे ये बताओं क्या आपको पता है light की क्या क्या properties होती है light अगर किसी object की उपर एक लास ही थे बिटाओं कर लीजिए लाइट की क्या क्या properties होती है light जब किसी surface के उपर फॉल करती है light कैसे surface पे फॉल कर रही है उस चीज़ पे डिपेंड करती है suppose करो लेटर से आपके पास एक बॉल है अगर आप बॉल को hard surface की उपर फॉल करोगे तो क्या होगा bounce होके वह वापिस आ जाएगी आ जाएगी अगर soft surface की उपर करोगे कोई mattress है कोई cotton है या sand है loose sand पड़ी है उसके उपर बॉल को fall करोगे तो क्या होगा तो बाउच नी करेगी है अगर loose sand होगी तो वह उसके अंदर भी जा सकती है है तो ऐसे ही हमारी light भी काम करती है वो depend करती है कि surface कैसा दिया गया है कैसा surface है उसके basis पर हमारे पास तीन phenomena's है reflection absorption and transmission ठीक है बच्चे सबसे पहले तो मैं आपको absorption समझाती है let us say आपके पास एक आपके table पर पानी गिर गया let us say थोड़ा सा bottle से पानी गिर गया आपके पास hanky है आप hanky से clean कर लोगे उसको तो वो पानी कहा गया ये बताओ hanky ने absorb कर लिया समझ आया रही पर गीरा नी न वो अगर एक सेस में जाद हो मैं थोड़े से पानी की बात कर लियूं कि जितना hanky absorb कर सके समझे मेटा देखो ऐसे ही lights के साथ भी होता है lights भी absorb होती है ठीक है absorb होती है समझ आया भी absorb का मतलब क्या है कि light को किसी ने अपने पास absorb कर लिया रख लिया अब आप मुझे एक चीज बताओ आप गर्मियों में कौन से कलर के क्लोज पहनना पसंद करते हो light color black color prefer करोगे no क्यों नहीं करोगे because it absorbs more light light absorb करेगा light को absorb करने के बाद आपको black कपड़े के अंदर गर्मी लगेगी साथा अब आपने white color का क्लोज पहना white color का क्लोज पहना तो उसमें क्या हुआ बताओ जादा light absorb नहीं हुए light जादा absorb नहीं हुए तो वो जादा heat भी प्रोड्यूस नहीं करेगी समझ रहे हो मेरी बात सबको समझ रहे है एट थे सबको clear है न यही पिटा absorption होती है कि black color के close जादा heat absorb करते हैं और white color के ही कपड़े कम absorb करते हैं या light color के कपड़े absorption समझ आए आपको अच्छा एक और आपको अच्छी से और एक बात एंच आपको अच्छ आपको के अच्छ से कपड़े हैं आपको अच्छ एंच नावन रिख श्याएं पिटा बताईए जरां रिजन दीजे बताईए ब्लाक कलर की कार जादा होट की हो जाएंगी वाइट कलर की कार से अभी अभी मैंने कपड़ों वाला एक्जामपल दिया आपको ब्लाक कलर के कपड़े ज्यादा गर्मी क्यों देते हैं हमें बताईए अभी मैंने बताया आपको बताईए जल्दी से जरां प्रण वाइट बीट जो यह वाइट उनिफॉम में फिर्स पेंच पी हैं ब्लाक कलर जाओơn लुख धन लुख दांस वाइट कॉलर इस प्रण लाइट के पाथ को रोक दिया जाए तो क्या होगा जहां से लाइट ट्रेवल कर रही है अगर उस पाथ को रोक दे तो क्या होगा यह भी देखते हैं हम दोनों एक्टिविटीज करके देखते हैं ठीक है जब लाइट अफ कर दीजे एक तो एक कैमरा टेबल की तरफ अच्छा आप मुझे बताईएगा कि अब आपको लाइट पाथ में दिख रही है या नहीं दिख रही है लाइट ये भी ओफ कर दो एक मिनिट बिदा देखे बिटा ने थोड़ा और नीचे किजिए यादर ने यादर देखना आपको दिख रहे है छोड़ा रहा है बीच में ये हटा नहीं बचार देखो जरा इसमें से आ रही है आपको शेडू शेडू बोल्री लाइट आ रही है आपको ये देखो ये ना देखो दिख रही है ये हटा नहीं बचार देखो ये बिलकुल शेड लाइट में ट्रेवल करें ये ये बिलकुल बचार देखो ये देखो दिखें यहां रिफ्लेक्शन आ रही है चलिए टेबल मिरर का है ना हमारे पास टेबल के रिफ्लेक्शन आ रही है इसिंक आपको एक मुद इसकी ओपर देखें यह देखो अभी आई थी ना अभी आई थी ना कुछ कुछ दिख रही है तो light क्या कैसे travel करते है इन miles और अगर मैं इसका path थोड़ा सा change कर दूं कि के मैं ऐसे थोड़ा सा इसको fold कर दूँ, तो अब देखो, क्या अब light की share, कुछ हल्की से भी light दिखरी है आपको, नहीं, क्योंकि light straight line path में ही travel करती है, अब देखो मैंने इसमें क्या किया, यादा जिया उन कर दूचे, चाहिए, देखो क्या हुआ, देखो बच्चे, हमने यहाँ पर candle रखी, इस तरीके से, और यहाँ से हमने इसको tube की help से visualize किया, यहाँ पर हम खड़े थे, हम इस light को देख पा रहे थे, because light is traveling in a straight line, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, इस को ओपर shift करके देख लेते हैं, एक मिट रोगो, इसी tube को मैंने क्या किया, मैंने इस तरीके से bend कर दिया, ऐसे करके, ऐसे करके, खीके, अब light यहाँ तक तो straight line में travel कर रही है, अगर मैं इसको थोड़ा और जादा bend कर दो, तो light क्या है, फिर आगे पास नहीं करेगी, खीके बच्चे, समझ आई यह चीज, यह हुआ, अच्छा, अच्छा, अब light क्या shadow भी बनाती है, shadow कब बनती है, shadow कब बनती है, बिटा, हांची, बिटा, इस light का पास बन दो जाएगा, रुक जाएगा, अधर जी lights off कर दो, देखें, बनती है, shadow चलो, देखो, यह देखो, बन रही है, बिटा, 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 अधर ग बिटाएगे को, क्या रखा हुए, मैंने, सब रखा हुए, यह देखो, यह देखो, दिखरे है आपको, दिख रही है आपको, तो क्यूं बनी, बिटा, ये shadow, क्योंकि जो मभाइल था, इस इस light को इस cup ने स्क्रीन पे पहुँचने से रोक दिया, ठीक है बच्छी, जैसे कि suppose करो आपको spray painting करनी हो, light sun कर दिया, देखना बड़ा किसी हो, अच्छे एक चीज और देखो इसमें, ये देखो, देखो जैसे मैं इसको pass लेकर आ रही हूं, light को, दिख रखो और मेरा pass आ रह और जब मैं दूर लेकर जा रही हूं, तो cup का size, shadow का size, cup की shadow का size, small हो रहा है, मतलब shadow का size भी छोटा बड़ा होता है, ये नॉर्मली आपने चलते हुए रस्ते में भी देखा होगा, जब street lights वगेरा के नीचे से निकलते हैं, होता है न ऐसे, shadow से सब बनती है, जब light का रस्ता रुखता है, और ये भी हमारे लिए बहुत importance वाली चीज़ है बेटा, shadow बनना, क्या होता है इसके कारण, shadow formation के कारण, solar eclipse और lunar eclipse, बढ़ा है सबने, क्या क्या बनता है, solar eclipse, होते हैं, solar eclipse होता है, और क्या बनता है, lunar, ठीक है? और दूसरा कौन सा होता है, lunar, अब ये जो solar eclipse और lunar eclipse बन रहा है न, बेटा, this is also due to the formation of shadow, shadow के कारण बनते हैं, आपको बता है, solar eclipse के time क्या होता है, तीन चीज़े होती है हमारे पास, आप बताओगे, और, और, ये हो गया हमारा, प्यारा सा sun, ठीक है? छोटा सा sun है न, फिर एक हमारी क्या होती है? अर्थ, अर्थ को हम ले लेते हैं, ग्रील से, ये हमारी हो गई, अर्थ, ठीक है? अब हम एक ले लेते हैं, छोटा सा, नन्हा सा, मून, छोटा सा मून, ठीक है? जब मून, sun और अर्थ के बीच में आता है न, बेटा, तब अकर करते है, solar eclipse, ठीक है बचे? समझाया, अभी इसको बारे में डिटेल में नहीं जा रहें, सिर्फ location देख लो आप, कि होता क्या है, जब sun, देखो अब sun की light, जितना ये moon का size है, अब ये जब sun की light है, क्या अर्थ पे fall कर पाईगी? इतने portion में? यहाँ पे अर्थ की उपर moon की shadow बनती है, ठीक है? तो sun की light रुख गई, अर्थ की उपर आने से, इसको हम बोल के solar eclipse, पढ़ा है आपने बिटा इसके बारे में? यह अच्छा, lunar eclipse में क्या होगा बिटा? यह sun हो गया, यह हमारी अर्थ हो गई, और moon का पर होगा? यहाँ पर यहाँ पर? very good, moon होगा यहाँ पर, तो यह क्या बनेगा? lunar eclipse, अब अर्थ की shadow, किसके उपर पढ़ेगी? moon के उपर, इस case में क्या हो रहा था? moon की shadow पढ़ रही थी, अर्थ के उपर, ठीक है? तो shadow एक बहुत अच्छा concept है, shadow को ऐसे ही मत ले लेना, इस आलतों की चीज़ है, हाना कोई काम की नहीं है, इसी shadow के कारण solar eclipse, और lunar eclipse बनते हैं, ठीक है बच्छे? Is that clear? हाँ जी, हाँ जी, चलिए बटा, आगे चलिए अब, move करें आगे हम, ठीक है? चलिए, next हमारा topic है, बटा, कि हम different, different colors क्यों देख पाते हैं, हमें कितने सारे आपके पास color दिख रहे हैं आपको, ये सब colors क्यों possible हैं, कौन बताएगा? अच्छा, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, ये phenomenon सो रह गए, reflection क्या चीज़ होती है, बटा? लाइट, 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 लेको, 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 क्या हो रहे हैं, ये light आ रही है, light एक surface पे fall कर दी ए, और bounce back हो रही है, इसको हम बोलते है, reflection, जब टकराई, आप ball के साथ केहँ हो, तो क्या होता है, बताओ? सर्फेस पे हिट करेगी चकराएगी और वो वापिस आजागी वो बाउंस बैक हो गई हाना बच्छे फिर एब्सॉप्शन हमने समझ लिया ये ट्रांस्मिशन क्या चीज है बताईगे हान जी जैसे सपोस करो मेरे पास एक एक कप है ठीक है ये किसका बना हुए ग्लास का ठीक है अब लाइट इसके उपर अगर कोई पॉल कर रही है तो क्या वो अंदर नहीं जाएगी इसी को हम ट्रांस्मिशन बोलके है जब लाइट एक सर्फेस से दूसरे सर्फेस में चली जा जाती है इस एट क्लियर अप्जोप्शों कब हुए जब लाइट इस एब्सॉप्शन वाला फिनॉमिना है और जो ये रिफ्लेक्शन वाला फिनॉमिना है इन दो फिनॉमिनास को जब हम इकठा ग्र देंगे तो हम क्या देख पाएंगे डिफरेंट colors ठीक है चलो अब देखते हैं कि different colors कैसे दिखेंगे हमें चलो हांची पेटा अब है visible light देखो हमें कुछ objects white दिखते हैं कुछ objects black दिखते हैं बाकी सब objects हमें colorful दिखते हैं अब light जो होते हैं बेटा visible light में क्या होते है आपने whip गी और दिस पढ़ा हुए rainbow पढ़ा हुए हमारे पास बेटा different color होते हैं violet very good violet indigo very good फिर क्या आएगा green then yellow orange and red very good यह हमारे विबग्योर के color होते हैं इन ही colors के combination को हम बोलते हैं visible light क्या बोलते हैं इन colors के combination को हम visible light ठीक है पिटा visible light इन ही color के combination को बोला जाता है अब यह color हमें different कोई चीज हमें red दिखती है कोई pink दिखती है कोई green दिखती है कोई yellow दिखती है कोई black है अब देखो यह जब visible light के देखो seven colors आप देख पा रहे हो violet है यह देखो violet, indigo, blue, green, yellow, red, orange देख पा रहे हो बिटाओ जब visible light किसी surface के उपर fall करे और सारे के सारे colors reflect हो जाएं all colors are reflecting है न बच्चे? तो इसको हम जब सारे colors reflect होंगे तो वो surface हमें कैसा दिखेगा? white white ऐसा खीक है बच्चे? अब देखो इस case में क्या हुआ? बताओ ज़रा खुद से light तो fall कर रही है बट क्या कोई reflection हो रही है? बताओ यहाँ कोई reflection हुई कोई light ऐसे गए टकरा के वापिस कोई भी light reflect नहीं हुई अगर reflect नहीं हुई तो गई कहाँ वो सारे light? गई हो गई देखो कप और वो surface आपको कैसा दिखेगा? अब देखो सारी light एब्जॉब हो गई light में तो energy होती है वो energy आपको क्या करेगी? गरम करेगी है ठंडा करेगी? अभी समझ आया कि black color के clothes में ज़ादा गर्मी हमें क्यों लगती है? बताओ समझ आया? देखो वाइट में तो कोई भी light अपने पास में रखी light color के clothes सारी light को वापिस भेज देते हैं जब light white surface के पास रही ही नहीं तो क्या होगा? क्या होगा बिटा? वो heat produce नहीं करेंगे heat produce नहीं करेंगे तो क्या होगा? अगर reflect होगी सारी light तो कोई भी light आपके कपड़ों के अंदर energy produce नहीं कर पा रही है और आपको गर्मी नहीं लगेगी इसमें इसको क्यों करेंगे? अब चले आया बिटा समझे? अब ऐसे ही देखो बिटा इस केस में ये surface कैसा दिख रहे है? बताओ ज़रा जल्दी से अब देखो इस case में क्या हुआ? light सभी colors की fall कर रही है visible light fall कर रही है इसके उपर? fall हाना? और reflect कौन से हो रही है? red light तो ये surface आपको कैसा दिखेगा? red इस case में देखो जब visible light fall हुई तो कौन से color की light reflect हुई? अब रही हाना है तो ये surface कैसा दिखा? इस अब red color में सिर्फ red light reflect हुई तो बाकी की six lights कहां गई? अब रही है ना? इस case में सिर्फ green reflect हुआ बाकी की lights नहां गई? अब रही है समझ आया बेटा फिनॉमिना आपको? clear हुआ यहां तक सबको समझ आया या नहीं आया? clear सबको clear? just raise your hand जिसको clear नहीं हुआ यह सिर्फिनॉमिना सबको clear हुआ reflection हो रही है absorption हो रही है हम different colors क्यों देख पा रही है? हमें खाने के लिए जो खाना मिलते है food मिलते है उसमें light कहां से use हो रही है? कैसे use हो रही है? हमने shadow का देखा कि solar eclipse में use हो रहा है lunar में eclipse में use हो रहा है यह सब हमने देखा और हमने देखा light के कारण ही हम different different colors को देख भी पाते हैं यह चीजे समझ आई बच्चे आपको ठीक है बटा? Is that clear? अभी थोड़े से questions करेंगे ध्यान से समझना आप सबने answer करने है उनका ठीक है? चलिए बटा, next हमारा topic अब हम जो concentrate करेंगे ना बच्चा वो हमारा topic है reflection किस पे काम करना है हमने? reflection ठीक है? इवन जब हम human eye करेंगे ना बटा? human eye के अंदर भी हमने जो transmission पढ़ा अभी कि जब light rays glass के उपर fall के और वो another medium में enter कर जए ठीक है बच्चे तो transmission यह हम चीज समझेंगे human eye में हमारी आँखों में transmission of light होती है हमारी आइज में absorption of light भी होती है human eye हम अपनी आँखों से कोई चीज जब देखते हैं किस के कारण देखते हैं? reflection of light के कारण देखते हैं समझ रहे हो बिटा? तो यह सारी चीजें हमारी आँखें ऐसे ही नहीं बनी देखते हैं बहुत ज़ादा फिनॉमिनास पर काम करती हैं यह आँखें हाना? खीके जी? चलो, इनको ऐसे ही नहीं mobile देख देखके खराब करना देखते तो सभी है, मुझे पता है मुबाइल कौन नहीं देखता है सब देख कोई है क्लास में जो मुबाइल यूज ना करता हूँ या बहुत कम यूज करता हूँ देखो, एक भी हैंड रेज नहीं है हाना? सब यूज करते हैं किसी को अपनी आखों की फिकर नहीं है हाना? रेगुलर मत देखा करो बेटा 15-20 मिनट से जाधा मुबाइल कॉंटिनुटी में नहीं देखना चाहिए देखो, न्यूज करो, थोड़ा बहुत एक लिमिट तक ठीक है बिच्छी? चलो जी आगे चले हम? I'm yes चले चले बेटा आगे बेजा हमने अब काम करना है रिफ्लेक्शन पे अब इसके लिए भी मैं आपको एक अक्टिविटी दिखाऊंगी बट उससे पहले जो इसकी बेसिक टर्म्स हैं चीजे हैं अंगल है वो चीजे हम समझ लेते हैं कि होता क्या है रिफ्लेक्शन laws of reflection क्या है इवन आपको एक second law जो होता है आपका plane जिसके अंदर word आता है incident ray reflected ray and normal lies in the same plane वो भी हम समझेंगे कि plane का मतलब क्या है ठीक है बच्चे चले हमारा topic है बेटा reflection ठीक है अब ये reflection होती क्या चीज़ है सबको पते हैं क्या होता है reflection bouncing off very good bouncing off bouncing off है ना अब ये bouncing होती कब है जब light किसी surface के उपर hit करती है जब टकराएगी तब light bounce करेगी देखो ball है हावा में उच्छालोगे थोड़ी न बाउंस करेगी जब किसी surface के उपर hit करोगे floor पे hit करोगे wall पे hit करोगे किसी hard surface पे hit करोगे तब ही तो वो bounce होगी ऐसे light को भी bounce होने के लिए surface की ज़रूरत होती है clear हुआ इतना ये समझ आया अब हम देखते हैं कि आपने इस अब देख रखा होगा मुझे बताओ अगर मैं ये diagram बना दू इस तरीके से ये suppose करो ठीके हम इस रे को क्या बोलेंगे incident ray तो जो रे ये मेरे पास क्या है नीचे this is my mirror plane mirror कौंसा mirror जिसके अंदर हम खड़े होकर देखकर अपने अपकी कॉम करते हैं ready होते हैं वो वाला plane mirror हम यहाँ पर हमने रख दिया horizontal करके समझ आई बिटा ऐसे करके रख दिया इसके उपर मैंने ray fall करवाई ray fall कर रही है इसके उपर तो जो ray fall करती है उसको हम बोलती है incident ray यह इस ray का नीम क्या होगा बिटा reflected ray very good देखो reflected reflection reflected ठीक है बिटा reflected ray समझ आया बिटा इस point को हम क्या बोलते हैं इस point को हम क्या बोलते हैं point of incidence very good shabash point of incidence सभी बोल रहे हैं कुछ बच्ची बोल रहे हैं बिटा सभी पार्टी स्पीट करूँ इसमें एक बिटा line होती है जो की incident ray और reflected ray के angle को दो equal parts में divide करती है उस line को हम क्या बोलते हैं क्या बोलेंगे normal ठीक है बिच्चा तो ये हमारा है normal clear हुआ बिटा हाँ जी अब बिटा देखो एक चीज़ा ध्यान से देखो इस केस में लेट असे अगर ये angle आपका अगर ये angle आपका 30 डिग्री है तो ये angle भी कितना होगा मतलब कि अगर कोई light ray travel करती हुई आ रही है यहां से ऐसे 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 वो यहां हिट करेगी और फिर ऐसे ऐसे वापिस चले जाना चाहिए ये ही reflection का मतलब हुआ ठीक है इस angle को हम क्या बोलते है इस angle को हम क्या बोलेंगे reflection समझ आया बिटा इतना ठीक है ये चीज़ें clear हुई चलो हम एक activity करके देखते हैं क्या सच्ची में ऐसा होता है या हमसे board के उपर draw करके समझा रहे हैं क्या light ऐसा path follow करती है सच्ची में क्या ऐसा angle बनाती है कि अगर ये 30 है तो ये भी 30 होगा अगर यह 60 होता तो यहां कितना होना चाहिए था 60 60 अगर यह 40 होता तो आर कितना होना चाहिए था 40 चलो हम चेक करते हैं जल्दी से एक बार देखें देखते हैं क्या यह हो रहा है इसे ठीक है या तो जी लाइपन कर देखो दिख रहे हैं सबको यह यह दिखना चाहिए खोड़ा शिफ्ट करना प्रेगा हाँ देखो बेटा यह दिखरे सबको एक कर में दिखा दूँ यादा जी लाइट अन करना इनको दिखा दूँ देखो यह दिखरे बेटा सबको टो ना हणूं दिखरे पूदेटा ओड़ेंगा दिखरे दिखरे होगा दिखरे ठेटरोण दिखरे एंग कले दिखरे ठीक हो गटटा विड्यंग धना यह मत्यकिए पुटसक ट्रेकर प्लाट ज़िए विटा Edgar स्क्रीन जूम कर दीजा, मेरी बला है, कैमरा, हाँ, ठीक है बच्चे, यह क्या लिखा हुए, ठीक है, अब यह देखो, इंसिडेंट रही है, यहां से जा रही है, यह एंगल कितना लिखा हुए, मैंने, और यह थट्टी, यह ब्लाक वाली लाइन पर ध्यान देना, भी यह कितना बन रहा है गला, ठीक है, अगर मैं लाइट रे को यहां से फॉल करूं, तो वो ऐसे जानी चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए, देखें क्या इसा हो रहे है, हल्की से लाइट रहा है, यह देखो बड़ा, आप यह देखो पहले दिख रहे हैं आपको, यह देखो, यह यह देखो, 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 देख पा रहे हो बिटा बिटा हवाज नहीं आ रही है तो देखो जिस एंगल पर इंसिडेंट रही थी यह देखो बिल्कुल सेम जारी है अब देखो यह जो ब्लू वाली लाइन है इस पे कॉंसेंट्रेट करना नीचे वाली लाइन से यह जो एंगल मैंने ड्रॉ किया है इस इस ऑफ 40 डिग्री अब अगर यहां से लाइट रही है तो रिफ्लेक्ट भी यहीं से होनी चाहिए 40 डिग्री का एंगल बनेगा चलिए देखते हैं क्या बन रहा है 40 डिग्री का यह देखो यह देखिए दिख रहे है बिटा बन रहे है यह देखो जा रहे है 40 पे यह आपको समझ आया कि जितना एंगल ओफ इंसिडेंस होगा उतना ही एंगल ओफ रिफ्लेक्शन होगा ठीक है एक्सपेरिमेंटली हमने चेक कर लिया दुबारा देखना है तो बता दीजे अधर क्लेर है तो मुझे वो भी बता दीजे Is it clear to everyone? Class 8 A? Class 8 B? Is it clear? समझ आगया बिटा सबको? अब हम देखो हमारे पास laws of reflection होते हैं ठीक है laws of reflection में क्या-क्या पढ़ते हुआ? यह बंद हो गया? बोट बंद हो गया? नहीं चल रहा हुआ पावर आफ तो नहीं हो गया? चलो चले बिटा यह मुझे दिखा दो मैं इतनी दिनको law समझा दो मैं को नीचे कर दो हाँ हाँ बस ऐसे कर दो और कर दो हांची देखो बेटा अब एक चीज देखे जरा हमारा जो first law है अभी मैं board start होते हैं तो मैं आपको लिखके दिखाती हूँ ठीक है? पर्स्ट लो क्या कहते हैं कि angle of incidence equals to angle of reflection this is our first law क्या ये प्रूव हो गया? अब मुझे ये बताईए second law क्या कहते है? अब ये plane क्या होता है? ये अपने maps में पढ़ा हूँ एक ये plane? मैं आपने पढ़ा है आपने? coordinate में xx's yx's? ये ये इस ठीक है बच्चे? चलिए देखो क्या चीज होती है laws of reflection क्या कहते है? पर्स्ट आपने पढ़ लिया laws of reflection हमें बोलता है कि angle i equals to angle r ये हमने prove कर लिया बिटा ये हमारा prove हो गया कि angle of incidence equals to angle of reflection अब देखो दूसरा law क्या कहते है? ये आपका x-axis है ये आपका y-axis है और ये आपका z-axis होता है z-axis भी होता है अब plane का मतलग क्या है? जो हमारी light है जो कौन-कौन सी? incident ray, reflected ray and normal तीन चीज़े हैं हमारे पास तीनो कहां लाई करती है? हमने पढ़ा सेम plane में एक ही plane मतलग देखो बटा ये हमारा x-y plane है ये एक plane है मतलग तीनो rays तीनो के तीनो lines x-y plane में होती है z-axis पे कुछ नहीं होता ठीक अब भी मैं समझा रही हूँ देखो कैसे ये देखो अब आप ये देख पा रहे हो जब अच्छ थोड़ पनीचे कर दो ठीक है? और कर दो ताकि दिख चाहे हाँ देखो अब अगर आपके एक काम करो हमारे पास इस पेपर के उपर ये मैं अगर x-axis मान लूँ मतलब आप किसको हम एक को x-axis मान ले ये जो mirror आपको ऐसे दिख रहे है इसको आप क्या मान लो? red axis x और y कैसे हैं? देखो इस तरीके से दिख रहे बाट पे? नहीं दिख रहे हैं ठीक है? एक ये जो horizontal surface है इसको x मान लो इस vertical को आप y मान लो मतलब ये sheet के उपर कोई भी आपके पास a4 size sheet है ये board है अगर आप इसको x-axis मान लो तो ये y-axis हो जाएगा पिटा? ये और जो ये mirror थोड़ा सा बाहर की तरफ निकला हुए देखो ये निकला हुए ना थोड़ा सा बाहर की तरफ ये इसको आप z-axis मान लो मान लिया अब ये जो incident ray normal and ये reflected ray है ये कहाँ पर है? क्या ये mirror के उपर है? क्या ये x और y plane के उपर है? देखो पेपर के उपर बनी है ना ये mirror के उपर बनी है ये बताओ और पेपर को हमने क्या माना था? ये x plane है x-axis है और ये y-axis है पेपर को हमने ये माना था समझाया? समझाया पिटा? देखो पेपर के तो ये तो चीज़े है आपके पास एक copy है लेट आपस ये copy है कुछ भी है ये x-axis है तो ये y-axis है? ये और जो तीनो rays बन रही है कहां बन रही है? वो यहीं तो बन रही है ठीक है? एक आपके पास है z-axis suppose करो ये z-axis है ये जो मेने हाफ में pen पकड़ा हुआ this is a z-axis क्या जो मेरी ray बन रही है इस pen के उपर कहीं आ रही है? नहीं फिर वो कहां आ रही है? x-axis और y-axis के surface के उपर समझ आई बटा मेरी बात? ये रही है इसको हम plane बोलते हैं बटा इसी चीज़ को हम plane बोलते है ये हुआ ये? ठीक है? अब देखो ये आपका x-axis ये आपका y-axis और ये mirror आपका z-axis ठीक है? ये x-axis, ये y-axis और ये mirror आपका z-axis तो ये तीनो रेज आपकी कहां बनी? x-axis और y-axis के उपर समझ के है बटा? ये इसी को plane बोलते हैं बटा plane उडाने वाला plane नहीं है इसमें कि incident रे, reflected रे and normal lies in the same plane plane का मतलद है कि same ये देखो कहां लाई करती है? x-y plane ने यहां नहीं आ रही है बटा हमारी रेज देखो इस z-axis के उपर नहीं आई is that clear? समझ आ गया? तो ये बटा हमारे दो laws हैं जो कि हमने अभी समझे कि angle of incidence equals to angle of reflection और second law क्या कहते है कि जो हमारी incident रे है हमारी reflected रे है और जो हमारा हमारी normal रे है they all lie in the same plane is that clear? समझ आई बटा ये चीज चल ये बटा अब आपके सामने में कुछ questions दे रही हूँ ठीक है? उन questions के answer अभी तक जितना हमने पढ़ा हूं वही सब कुछ discuss करेंगे हम ठीक है ठीक है? चल ये question number first देखे बटा look at your question number first सबने अपने अपने answer लिखते जाना है मैं फिर discuss करूंगे I'll check किसने सारे answers ठीक लिखे हैं और ये मेरे को बोल के अभी कोई नहीं बताएगा just write your answers on the notebook A, B, C, D option करके लिखते जाओ A, air, B, water इस तरीके से ठीक है? there are five to six questions I'll see सारे के सारे answers ठीक करेगा ठीक है? clapping करेंगे फिर उसके लिए हम मैं भी करूंगे ठीक है? देखते हैं सबको कितनी clapping मिलती है चलिए, first question out of the following transmission out of the following transmission cannot occur through transmission मतलब light का एक medium से दूसरे medium में चले जाना surface को cross कर लेना answer नहीं देखना बिटाएग दूसरे के do it yourself we have done done move to the next question चलिए अपना बच्चे लेखना जड़ा से लेखना ज़रा से मैं प्लीज कोई चीतना करें very simple question just मिलको देखना है आपने clear इतना किया चाहता done बिटाएग no भी आ रही है बीच में कहीं पे मुझे which color of shirt you prefer to wear outside on a sunny 45 degree day ठीक है 45 degree temperature है outside तो कौन से color की shirt prefer करोगे आप right should we move to the next question when light hits on an area and bounces back it is called ने कर लीजे कर लीजे बेगा take your time अराम से समझ के करें हो गया बिच्चे done yes next question on which surface you prefer to walk bare footed on a hot sunny dry day day आना था बीटा साथ में bright day ठीक है black cemented road grey dark bare footed का मतले पते सबको yes ओके पैरों में कुछ भी नहीं पहना हुआ sock, shoes, कुछ भी नहीं ठीक है on which surface you prefer to walk okay everyone okay ठीक है एक question में board पे draw कर रही हूँ पेटा आप मुझे बताईएगा आप मुझे question का answer दीजिए अगर incident, angle of incidence अगर 65 degree का है तो angle of reflection कितना होगा 65 लिख लो लिख लो write your answer if angle of incidence is of 65 degree then angle of reflection will be 65 degree okay very good अप देखो मैंने ये बनाया diagram let us say ये जो angle है this is of 25 degree let us find okay बच्चे clear हुआ ये it is 25 degree ये incident ray this is the आप ये बना देती हूँ मैं this is a reflected ray अब मुझे ये बताओ एक तो ये angle कितना होगा 25 और ये पूरा angle कितना होगा 50 कैसे हुआ 50 degree 50 देखो ये angle I हुआ बिटा हमारा this is angle I अगर angle I 25 है तो angle R कितना होगा 25 ये पूरा angle कब बन रहा है angle I plus angle इसको हम X मान लेते हैं ठीके इस पूरे angle को हम X मान लेते हैं तो angle X कितना होगा अना बस simply plus कर दिया 25 plus 25 ये आपका आ गया 50 degree समझ आई बिटा इस इट क्लिए चलो एक बार answer discuss कर लेते हैं पीछे वाले सारे फर्स कोशिन का answer बताइए बिटा वोट वोट य चाहए गाए Transmission air में से हो जाएगी? हो जाएगी Water में से हो जाएगी? हो जाएगी Glass में से हो जाएगी? Wood will be the right answer Very good Shabash Next question What? Why? Very good Chalye next question Reflection Very good Reflection will be the right answer Chalye next Pee chalye Hanchi Grass होगा? Soil होगा? Soil Grass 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 जाती है बिटा जर्मियों मिठ्टी नंगे पैर नहीं चल सकते है Barefooted We can't move on the soil Grass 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 जाती है इनचे कहे पैर नहीं पैर कहा आंसर आँस चली नहीं नहीं सकते ब्लाक सिमेंटी रोड के ऊपर कहा चलेंगे हम पंक्रीट रोड के ऊपर हाना चाले हो जाएंगे पैरों के अंदर मोटे मोटे से हाना तो grass will be the right answer अच्छा एक चीज और बताईए मुझे ये आपके पास एक plane mirror है ठीक है this is the ये मैं lines क्यों लगा रही हूं नीचे बताओं कि ये मैंने lines लगाई तो क्यों लगाई just raise your hands anyone हान जी हर्मन प्रीच कोड़ हान जी पेटा क्यों ये time क्यों लगा रहे हैं हम नीचे लिखो पेटा जब भी हम physics में mirror को ड्रॉ करते हैं mirror के आपने देखा होगा दो साइड होती है एक साइड होती है polished और एक साइड होती है जहां आप खड़े होकर अपने आपको देखते हो मतलब कि reflecting दो साइड होती है जैसे कि ये साइड है ये mirror है एक साइड इस पे होगी polished ठीक है और एक साइड होगी उसकी जहां पर reflection होगी ठीक है तो जो polished साइड होती है ना उसके पास हम क्या कर देते हैं हम इस तरीके से line लगा देते हैं मतलब mirror का वह वाला surface polished है वहां पर orange से color की polish की हुई है ठीक है बच्चे वहां से अगर आप अपने आपको देखोगे तो नहीं देख पाओगे समझ आई बटा ये चीज मेरी अब मुझे चीज बताएए कि मेरे पास एक plain mirror है whiteboard पर या से ठीक है लेटर से मेरे पास एक plain mirror है ठीक है ये अब समझ गए ना मैं lines क्यों लगा रही हूं नीचे ठीक है अब इसके उपर मैंने एक ray को fall किया ये मेरी एक ray थी जो fall हो रही थी बिलकु स्ट्रेट है थोड़ी टेड़ी हो गई line हम सीड़ी बना लेते हैं ये मैंने एक ray fall की अब क्या आप मुझे बता सकते हो this is my incident ray बिलकु सीधी मैंने fall की incident ray इसको ध्यान से समझना important कर लो ये बहुत काम आती है चीज़ अब ये incident ray जो मेरा mirror है this is my mirror इसके उपर कैसे fall कर रही है straight line straight line मतलब इसको आप perpendicular बोल सकते हो कि perpendicular fall कर रही है लिको अभी तक जो हम कर रहे थे उसमें क्यासा diagonally fall कर रही थी ऐसे fall कर रही थी बट यहां पर यह line बिल्को straight आ गई है क्या इस case में आप मुझे angle I, angle R बता सकते हो हां जी जो angle of incidence होता है बेटा वो किस-किस के बीच में होता है चलिए यह बताइए मुझे जो angle of incidence बनता है यह angle of incidence है यह किस-किस के बीच में बन रहा है normal और ray के बीच में तो अगर आप यह 90 degree का बोलोगे तो it means आप यह जो angle बना रहे हो वो तो mirror और incident ray के बीच में बता रहे हो हां ना यह मेरा इस case में mirror है this is mirror जो आप मुझे angle बता रहे हो कि यह 90 degree का बनेगा मैं चलो बान लिया एक बार वैसे नहीं बनेगा इसका मतलब आप मुझे क्या बता रहे हो just a minute लो आप आप मुझे यह वाला angle बता रहे हो क्या यह angle of incidence होते है बता angle of incidence कहा होते है ध्यान से बीटा सभी मेरे को लग रहे है नहीं कर रहे है सुन रहे हो मुझे ध्यान से angle of incidence कहा होते है यहा होते है ना कि यह वाला होते है यह नहीं होता angle of incidence तो यहां पर यह 90 डिग्री का कैसे हो सकते है इस केस में बेटा angle of incidence देखो normal और incidence वे एक ही जगहां पर आ चुकी है जैसे कि यह मेरी suppose करो यह मेरा नॉर्मल है और यह मेरी incident ray है दोनों एक के उपर एक आ चुके है इस तरीके से अब इनके बीच में क्या कोई एंगल है तो उस एंगल को जब कोई एंगल है नहीं तो उसको हम क्या लिखते है दीरो डिचान एगर एंगल एंगल एक ग corrections क्या होगा पिलुर हांजी देखो हम यही करते है, incident ray आई, हिट किया और चली गई ऐसे ही होता है तो यहाँ पे भी क्या होगा देखो, incident ray आई, यहाँ पे hit किया, और सेम पाथ पे वाफिस चले जए, समझ आए बिटा, इसको हम एक पर पूरा दुबारा देखते हैं, कि क्या बना, यह मेरी incident ray, यह मेरी, और सुर, यह मेरा mirror, this is my mirror, this is my incident ray, ठीक है, अब normal भी ऐसे ही ड्रॉ करते हैं, हम perpendicular, इंसिडेंट रे भी पर्पेंडिकुलर है, इट मीन, नॉर्मल आण इंसिडेंट रे के बीच में, जो एंगल है, एंगल इस, यह बेटा, ड्रॉ करो अभी तरह, यह वाला केस ड्रॉ कर लू, ठीक है, यह इंसिडेंट रे, this is the mirror, ठीक है, और नॉर्मल भी यही पर है, इस केस में, अंगल आई इक्वल्स तू अंगल आर इक्वल्स तू जीरो डिगरी, समझ आया बिटा ये, मैं मैं, एक्वल्स तू नॉर्मल ओन इंसिडेंट रे के बीच में बनेगा, न बच्चे, और आपने अगर पढ़ा होगा, तो दो पैरलल लाइन के बीच में, एंगल हमेशा जीरो डिगरी होता है, मतलब अगर एक ये लाइन है, और इसके उपर मैं एक लाइन और बना दू, तो इनके बीच में एंगल जो होता है, वो हमेशा जीरो डिगरी होता है, दो पैरलल लाइन के बीच में एंगल हमेशा जीरो डिगरी रहता है, अच्छा एक चीज और देखो, मैं आपको तरीके स और समझाती हो यहाँ पर देखो यहाँ आपका नॉर्मल था यह आपकी इंसिडेंट रेसी लेटर से हैंना अब यहाँ पर ध्यान से देखना आपके पास लेटर से यह एंगल था 20 डिग्री हमने मान लिया अब इस इंसिडेंट रेका पाथ थोड़ा सा और ऐसे कर दो कर दिया देखो जरा अब चाहुआ यह जो एंगल था यह देखो थोड़ा कम हो गया ना पहले से के नहीं हो यह बताओ पहले देखो इतना बड़ा इंगल सा यह पूरा Oo अभी इतनासा रह गया जो कि भी आप से उसर नो अब मैंने एक रहार बना दी यह भी इंसीडब रहा है वे रहिए अब देखो यह एंगल और थोड़ा हो गया अब जब मैं इसको बिल्कुल इसके उपर बना दूंगी इस तरीके से तो एंगल जीरो डिग्री पे नहीं पहुंचेगा बताओ यह आपका नॉर्मल है यह आपकी इंसीडेंट रहे है दोनों के बीच में कुछ एंगल बन रहे है अब मैं जब इसको इस तरीके से घुमा रही है ओना एंगल कम रहे है दोनों के बीच में और धीरे धीरे जब दोनों चिपक जाएंगे एकठ़्े हो जाएंगे तो एंगल स्काइल किंज रा लिक्रवा 1त钟 हमने यह वाला 1त्य अंगल हमने इंसीडेंट और मीर के बीच में कहते हैं यह किस-किस के बीच में होता है यह तो अब यह ध्यान रखने बस आपने नॉर्मल कहां पर है और इंसीडेंट रे कहां पर है ठीक है अगर दोनों इकठे हैं तो एंगल बन जाएगा जीरो डिग्रीगा ठीक है समझ आगे बचे कियर यहां तर इसका कुछ समझ आया यहां पर यह तो बिल्कुल नहीं समझाईए मैंने आपको यह समझ आईए बापको बताईए को कोश्चन सबने करिये थे बहुत अच्छी बात है किसी को कुछ डाउट पूछना है कुछ रह गया हो हमने जितने ट हो है जिले पिटा रिस्पॉंस देता कि मुझे पता लग जाए एट थे एट थे बिटा सबको एट भी तब को क्लियर है एक्टिविटिस समझ आई हमने कौन-कौन से अक्टिविटिस देखी बिटा अगा एट रावल दिना स्ट्रेट लाइन हाना सीधा-सीधा जाती है और घ्या देखा पिर हमने अगर लाइट के पास को रोक दें तो क्या बनती है उर हमने क्या देखा फिर क्लाज ओ रॉड रिफ्ल यहाँ एउंगल ओफ इंसीडेंस रिफ्लेक्शन यह तोणों हमेशा इक्वल होते हैं सेम पलेट located reflected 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 ray नहीं बन रहे, खीक है बच्छे, खीर हुआ सबको, चलिए, नेक्स्ट हम आगे के टॉपी करेंगे, इन दा नेक्स्ट क्ला, चलिए, हना, सफिशेंट पो तुड़े, चलिए, ओके बाई एव्रिवान, बाई बच्छे, बाई बच्छे, बाई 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 अप्छे, जैँ पुड़े, बच्छे, बाई बाई है। झाल झाल झाल